एमओ इलेक्ट्रिक बाइक्स ने भारत में अपना नया electric scooter Jaunty प्लस को लॉन्च कर दिया है। यह electric scooter एक लाख दस हजार चार सौ साठ रुपये एक्स शोरूम की कीमत पर उतारी गई है। कंपनी का दावा है कि electric scooter 120 किलोमीटर से अधिक की रेंज प्रदान करेगा और पूरी तरह से चार्ज होने में केवल चार घंटे का समय लेगा। जॉन्टी प्लस एक हाई परफॉर्मेंस electric scooter है। साठ वी चालीस आ उन्नत लिथियम बैटरी द्वारा संचालित है। स्कूटर में cruise control, electronic assisted braking system, EABS, anti theft alarm जैसे फीचर्स दिए गए हैं। इसके अलावा स्कूटर में front telescopic fork suspension, side stand sensor, central locking, front disc brake, DRL lights और इंजन किल स्विच जैसे फीचर्स भी दिए गए हैं। स्कूटर में हाई ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है, जिससे इसे खराब सड़कों पर भी आसानी से चलाया जा सकता है। जानकारी के अनुसार यह electric scooter सिंगल चार्ज पर 120 किलोमीटर की रेंज देती है। Scooter high performance DC motor से लैस है। Electric scooter को पूरी तरह चार्ज होने में चार घंटे का समय लगता है। स्कूटर में फिक्स्ड और पोर्टेबल बैटरी पैक का विकल्प दिया गया है। जॉन्टी प्लस ई स्कूटर में यूजर के लिए मोबाइल यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी है। नई AMO Jaunty plus electric scooter पांच कलर वेरिएंट्स में उपलब्ध की गई है, जिसमें red black, grey black, blue black, white black और येलो ब्लैक जैसे रंग शामिल हैं। स्कूटर पर कंपनी तीन साल की स्टैंडर्ड वारंटी दे रही है। स्कूटर को 15 फरवरी से 140 डीलरशिप पर बिक्री के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। जॉन्टी प्लस अपने स्टाइलिश डिजाइन, डिजिटल डिस्प्ले और श्रेणी में सर्वश्रेष्ठ सुरक्षा फीचर्स के साथ अधिक स्पीड और रेंज के साथ बेहतरीन इलेक्ट्रिक बाइक चाहने वाले ग्राहकों के लिए एकदम सही पैकेज है। Dot aunty plus electric scooter खरीदने वाले ग्राहकों को फेम दो स्कीम के साथ राज्य सरकारों द्वारा दी जाने वाली विभिन्न सब्सिडी योजनाओं का भी लाभ मिल सकता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने दोपहिया इलेक्ट्रिक वाहनों पर मिलने वाली सब्सिडी को दस शून्य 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 रुपये प्रति किलोवाट से बढ़ाकर पंद्रह हजार रुपये प्रति किलोवाट कर दिया है। साथ ही प्रोत्साहन की सीमा को वाहन लागत के बीस परसेंट से बढ़ाकर चालीस परसेंट कर दिया गया है।